अस्सलाम वालेकुम आज आपके लिए बहुत ही प्यारा स्लीव का डिज़ाइन लेके आई हूँ, जो उम्मीद करती हूँ आपको बहुत पसंद आएगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम स्लीव की मेजरमेंट कर लेते हैं। तो मैं इधर ले रही हूँ टेन इंच और आप अपनी चॉइस के मुताबिक लीजिएगा। उसके बाद हम एक फैब्रिक लेंगे थ्री इंच का और लंबाई उसकी जितना हमारा स्लीव खुला होगा उतनी। उसके बाद हम एक फैब्रिक लेंगे डेढ़ इंच का और इस तरह इसको फोल्ड करेंगे और इसको ऊपर से सिलाई लगा देंगे किनारे की। हाँ जी, इस तरह आपने सिलाई लगा लेनी है। ये डिज़ाइन आप दामन पर भी बना सकते हैं, ट्राउज़र पर भी बना सकते हैं। इस तरह हमने ढेर सारी पट्टियाँ तैयार कर ली हैं। उसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे थ्री थ्री इंच की। तो जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ बेल आइकन को प्रेस कर कर ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। उसके बाद जी देखिए जी, इस तरह हम इसके ऊपर रखेंगे। अगर आपको मुश्किल हो तो आप निशान लगा सकते हैं। पहले हम एक इंच का गैप छोड़ेंगे तो आप एक एक इंच पर निशान लगा लें तो बहुत इजी मेथड से आप डिज़ाइनिंग कर सकेंगे। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी तो वो ज़रूर देखिएगा, बहुत ही प्यारे मैंने designing जो है वो अपलोड किए हुए हैं। तो मेरे चैनल का विज़िट कीजिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल का विज़िट नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, बहुत अच्छे ट्यूटोरियल मिलेंगे आपको। ये देखिए जी, इसी तरह आपने आराम से designing करते जाना है। बहुत प्यारा डिज़ाइन है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। इसी तरह हम दूसरी साइड पर भी सिलाई लगाएंगे। ये देखिए जी, इस तरह। अब जितना रफ कपड़ा है हम उसको कटिंग कर देंगे। उसके बाद हम चेपी लेंगे जिसकी चौड़ाई तकरीबन तीन इंच होगी और खुली हम उतनी ही रखेंगे जितनी हमारी स्लीव है। उसके बाद जितना हमारा एक्स्ट्रा है उसको हम कटिंग कर देंगे और इस तरह हम इसको फोल्ड करेंगे। ये देखिए जी, इस तरह। उसके बाद बिल्कुल इक्वल फोल्ड करके फिर हम इसको एक बार फिर हम इस तरह फोल्ड करेंगे। अगर आपको ये मुश्किल लगे तो आप ढक्कन वगैरह के साथ भी कर सकते हैं। एक इंच हम नीचे की तरफ निशान लगाएंगे और इस तरह ये देखिए जी, बहुत आराम से हो जाएगा। बहुत प्यारे कट वर्क बिल्कुल एक जैसे बनेंगे। ये देखिए जिस तरह, ये देखिए बहुत प्यारा कट वर्क बना हमारा। अब हमने कपड़े के ऊपर चिपका लिया है डबल कपड़ा। ये देखिए जी, अब हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे किनारे के ऊपर। चेपी के ऊपर बिल्कुल भी सिलाई नहीं आनी चाहिए, किनारे किनारे पर लगाएंगे। और सिलाई लगाते हुए मशीन का बहा जो है वो हम छोटा रखेंगे ताकि नीटनेस के साथ सिलाई लगे। और जब हम नोक में जाएंगे तो नीडल को अंदर रखते हुए हम घुमाएंगे तो फिर हम इसकी, ये देखिए जी, इस तरह बहुत अच्छे से फिनिशिंग लेके आनी है।
अब हम इसकी इस तरह कटिंग करेंगे, हल्का सा मार्जिन छोड़ेंगे और बाकी हम इसका कपड़ा जो है वो कट कर देंगे और इस तरह हम इसको कट लगाएंगे। धागा बिल्कुल नहीं कटना चाहिए। उसके बाद इसी तरह हम इसको सीधा करेंगे। ये देखिए जी इस तरह ऊपर से हम इसको अच्छे से प्रेस कर देंगे। ये देखिए जी प्रेस करने के बाद ये देखिए बहुत अच्छा सा नीट सा हमारा जो है वो पैटर्न तैयार हो गया। उसके बाद जितना कपड़ा है एक्स्ट्रा वो हम इसका कटिंग कर देंगे। ये देखिए जी इस तरह। उसके बाद जी देखिए इस तरह की हम लेस लेंगे, इसको हम इस तरह अलहदा करेंगे। ये जो छोटे छोटे फ्लावर हैं तो ये हम इस तरह इधर रखेंगे और इसको सिलाई लगाएंगे। इसी तरह आपने रखते जाना है और किनारे की सिलाई लगाते जाना है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल का विज़िट नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल का विज़िट कीजिए, बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिलेंगी स्टिचिंग के बारे में, डिज़ाइनिंग के आइडियाज़ के बारे में। तो ज़रूर मेरे चैनल का विज़िट कीजिए। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर कर ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। ये देखिए जी इस तरह। और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको डिज़ाइनिंग कैसी लगी। हाँ जी ये देखिए इस तरह हमारा कंप्लीट हो गया, बहुत प्यारा ये देखिए हमारा डिज़ाइन लग रहा है। उसके बाद जी इस तरह के हम छोटे छोटे से फ्लावर से बनाएंगे पत्ती सी। तो इसको बनाने के लिए ये देखिए जी इस तरह हमने दो दो इंच ढाई ढाई इंच की हमने इस तरह समोसियाँ तैयार करनी है। इस तरह हमने इसके ऊपर रखना है और ये देखिए जी इस तरह इसको फोल्ड करना है। ऊपर से हमने इसको सिलाई लगा देनी है। ये देखिए इस तरह। फिर हमने इसी तरह ये देखिए जी फोल्ड किया और इसके ऊपर सिलाई लगा दी। एक्स्ट्रा कपड़े की हम कटिंग कर देंगे। ये देखिए जी बहुत प्यारे, ये देखिए जी इस तरह हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद हम इसको रखेंगे, ये देखिए जी इस तरह, और बिल्कुल एक साथ इसको लगाते हुए इसकी नोकें वगैरह सब कुछ एक जैसा आना चाहिए और ऊपर से हम इसको सिलाई लगा देंगे। ये देखिए जी इस तरह बिल्कुल एक साथ एक जैसे आने चाहिए, कोई बड़ा छोटा नहीं होना चाहिए। ये देखिए जी बहुत प्यारा हमारा डिज़ाइन जो है वो कंप्लीट हो रहा है। उसके बाद ये देखिए जी इस तरह इसके लिए हम फैब्रिक लेंगे डेढ़ इंच का और इसको इस तरह डबल करेंगे और इसके ऊपर आके हम सिलाई लगाएंगे। इसकी हम मगज़ी निकालेंगे।
उसके बाद ये देखिए जी, इस तरह एक्स्ट्रा कपड़े कटिंग करके अंदर की तरफ इसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए जी, और किनारे की हम सिलाई लगाएंगे। सिलाई हमारी रेड फैब्रिक के ऊपर आनी चाहिए। ये देखिए जी, इस तरह दोनों साइडों पे हमने इसी तरह कर लिया। उसके बाद जी देखिए हमने जो पैटर्न तैयार किया था उसको हम रखेंगे इस तरह और इसकी किनारे के ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए जी। तो प्लीज़ जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर कर आल का ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। ये देखिए जी, इस तरह ये भी हमारा कंप्लीट हो गया। बहुत प्यारा डिज़ाइन है। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि डिज़ाइन आपको कैसा लगा। अब हम इस तरह इसके ऊपर भी सिलाई लगा देंगे। ये देखिए जी, इस तरह। ये देखिए ये हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद हम ऊपर जो डिज़ाइनिंग करेंगे उसके लिए हमें फिर से ये देखिए जी डेढ़ इंच पर, सवा इंच पर हम निशान लगाएंगे और हाफ इंच ऊपर और हाफ इंच नीचे की तरफ एक निशान लगाएंगे ताकि डिज़ाइनिंग जो है हमारी बिल्कुल एक जैसी आए। ये जो न्यू सीखने वाले हैं ये उनके लिए बहुत अहमियत रखता है। डिज़ाइनिंग के करते हुए जब आप डोर्स वगैरह लगा लेते हैं तो आपकी डिज़ाइनिंग बहुत अच्छे से होती है। अब हमने ये देखिए पट्टी तैयार की थी, वन सेंटीमीटर की हमने पट्टी तैयार की थी और ये देखिए इस तरह हमने इसको किनारे की सिलाई लगानी है और इस तरह हमने इसको घुमाते जाना है। ये देखिए जी इस तरह, और फिर अगेन हम इसको इस तरह घुमाएंगे जैसे हमारी जिग जैग वाली लैस होती है, इस तरह हम इसको घुमाते जाएंगे। ये देखिए जी इस तरह, इसी तरह हम मुकम्मल इसको कंप्लीट करेंगे। इसी तरह हम दूसरी साइड पर भी सिलाई लगाएंगे। ये देखिए जी इस तरह बिल्कुल इसको सीधा रखते हुए बहुत एहतियात के साथ आपने सिलाई लगानी है और किनारे की सिलाई लगानी है, बिल्कुल एक जैसा आना चाहिए। ये देखिए जी इस तरह। उसके बाद हम अगेन एक डोरी लेंगे रेड कलर की, इसके साथ जो भी आप कंट्रास्ट करेंगे तो इस तरह हम जो सेफ्टी पिन में डाल के और ये देखिए जी इस तरह एक ऊपर और एक नीचे करेंगे और इसमें से हम इस तरह इसको गुजार देंगे।
ये देखें जी, वीडियो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक आपसे इजाज़त चाहूँगी, इंशाल्लाह बहुत अच्छी सी वीडियो लेके आऊँगी। तो जाते जाते लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए बहुत प्यारा हमारा डिज़ाइन जो है वो कंप्लीट हो गया। अब हम इसकी फ़िटिंग की सिलाई लगा देंगे। ये देखिए जिस तरह हमने इसको मोती भी लगा दिए हैं, इसकी लुक कुछ इस तरह से आ रही है। अब सिंपली आप इसको फिटिंग की सिलाई लगाएं जितना आप खुला रखना चाहती हैं। तो ये देखिए जी पहनने के बाद इसकी लुक किस तरह की आएगी। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह बहुत अच्छी सी वीडियो लेके आएंगे। तो चैनल को जाते जाते सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।